मेर तेर्ट वॉल्कम टू माय चैनल रवन इन्डियन स्वाबत करता हूं आप सभी का अपने चैनल रवन इन्डियन पर दोस्तो। है यह अपडेट आजमेर बॉट के वेटिंग कंडिडेट के लिए है अजमेर बॉट के सुत्रों के अनुसार यह पता चला है कि अजमेर बोट के वेटिंग कंडिडेट का एक पैनल तयार किया जा रहा है उस पैनल के अनुसार जो कुछी दिनों पहले चौंता तारी को जो रेल मंतरा लेके द्वारा एक स्थरकुलर जारी किया गया उस स्थरकुलर को ध्यान में लगते हुए इंडिया रेलवे के जितने भी जोनल रेलवे हैं सभी के जीम को यह आदेश दिया गया कि सभी की वेटिंग किसी न किसी रूप में किलियर कर दी जाए हो सकता है कि साइद उसी का यह असर हो जो हमारे अजमेर बोट के अधिकारी हम लोगों का एक पैनल तयार किया जा रहा है इस बात की कितने सचाही है बहुत ही जल्द मैं आपको अपडेट कर दूँगा बहुत ही जल्द आप लोगों को पता हो जाएगी और हमारे अजमेर बोट के जितने भी वेटिंग का डिक कंडिडेट हैं सभी एक सभी के लिए एक उमीद फिर से निकल कर आई है और उमीद ह मैं सभी को इतना ही कहना चाहता हूं कि आगे भी इन सारी बातों को हम लोग एक पॉजिटिव वे की रूप में ले सकते हैं क्योंकि देखा जाए तो जब से रेलवे अजमेर बोट ने हम लोगों का रिजल्ट जारी किया था तब से लेकर अभी तक किसी वीतरा का रिप्ले दोसे तो लोग उम्मीद पर ही चल रहे हैं उम्मीद पर पुरी दुनिया कायम है तो इसमें उम्मीद रखने में क्या दिक्कत है दोस्तों लेकिन ये बाते जो निकल खरा रही है कहीं न कहीं है हम लोगों के लिए एक आसा की किरन है जो हम लोगों के भरिस्त को बदल सकती है तिसलिए इस बात को हमें विश्वास रखना है कि इस बार हम लोगों के साथ नयाई हो और अजमेर बोड हम लोगों के साथ नयाई करें जितने बच्चे-बच्चे सब्सक्राइब करें तो फिर मिलते हैं नई अप्रेट के साथ जया हिंद जया भारत